हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए जो विषय वस्तु लेके आई हूँ वो एक महत्वपूर्ण विषय वस्तु है जिसके जिससे रिलेटेड कई क्वेश्चन एग्जाम्स में, कंपटीशन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और जो आपके सिलेबस में भी शामिल है। तो आज हम बात करेंगे श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री, ऑडियो Visual Aids के बारे में। मैंने इस कंटेंट को हिंदी और इंग्लिश दोनों में यहाँ शेयर किया है क्योंकि जिन बच्चों की हिंदी लैंग्वेज तो लगभग सभी की होती है, लेकिन जिन बच्चों के पास इंग्लिश लैंग्वेज है उनको भी दिक्कत ना आए और बीएसटीसी वाले स्टूडेंट्स हैं वो इस कंटेंट को कवर कर सके क्योंकि इनके सिलेबस में भी है। तो आज हम श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री के अर्थ को समझना हमारे लिए आवश्यक है क्योंकि कई बार एग्ज़ाम में श्रव्य दृश्य सामग्री को ही डिफाइन करवा लिया जाता है, इसके मीनिंग को ही पूछ लिया जाता है। तो हमें इसका अर्थ पता होना चाहिए कि श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री होती क्या है। तो audio visual aids are instructional devices. Audio visual यानी कि श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री जो होती है वो निर्देशात्मक उपकरण होते हैं, which are used जो उपयोग में लिए जाते हैं टू कम्युनिकेट मैसेजेस, अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए, मोर इफेक्टिवली अधिक प्रभावपूर्ण तरीके से, थ्रू साउंड एंड विजुअल्स, ध्वनि और दृश्य के माध्यम से। तो श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री वे निर्देशात्मक उपकरण हैं जो ध्वनि और दृश्य के माध्यम से विचारों को अधिक प्रभावपूर्ण तरीके से व्यक्त करते हैं। समझ में आ गया होगा आपको इसका अर्थ कि ये वे साधन सामग्री हैं जिसके माध्यम से अध्यापक अपनी विषय वस्तु को बहुत ही अधिक प्रभावशाली तरीके से बच्चों के समक्ष प्रेजेंट कर सकता है, उनको प्रस्तुत कर सकता है और बच्चे भी बहुत ही इंटरेस्ट लेते हुए, मोटिवेट होते हुए अपनी विषय वस्तु को समझ सकते हैं, उसको ग्रहण कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं हम ऑडियो Visual Aids या श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री के प्रकारों की। तो वैसे तो इन इसको कई प्रकारों में विभक्त किया गया है, लेकिन मुख्य रूप से इसके तीन भाग होते हैं। There are three types of audio visual aids. एक होता है ऑडियो एड्स जिसे हम श्रव्य सामग्री बोलते हैं, एक होता है Visual Aids जिसे हम दृश्य सामग्री बोलते हैं, और एक होता है audio visual aids. Audio aids का मतलब आप सभी जान गए कि वह सहायक सामग्री जिसको हम केवल सुन सकते हैं, Visual Aids वह सहायक सामग्री जिसको हम देख सकते हैं, और ऑडियो Visual Aids वह सहायक सामग्री होती है जिसको हम सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। अगर मैं बात करूं इस सहायक सामग्री की, श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री की, तो विशेषकर या विशेषतः ये हमारे जो सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं, जो हमारे संवेदी अंग होते हैं, आँख, कान, नाक, है ना, इनको ज़्यादा प्रभावित करते हैं। जैसे ऑडियो एड्स में आप सुनने की क्रिया करते हो तो आपके कान ज़्यादा सक्रिय होते हैं, Visual Aids में आप देखने की क्रिया करते हो तो आपकी आँखें ज़्यादा सक्रिय होती हैं, और ऑडियो Visual Aids में आप सुनना और देखना दोनों ही एक साथ करते हो तो आपके आँख और कान दोनों ही सक्रिय रहते हैं। तो इनका सीधा इफेक्ट हमारे सेंसरी ऑर्गन, सेंसरी ऑर्गन मतलब संवेदी अंग जो होते हैं उन पर पड़ता है। इसके बाद हम एक एक को डिफाइन करेंगे कि ऑडियो Aids कौन से होते हैं, विजुअल Aids कौन से होते हैं और ऑडियो विजुअल Aids कौन से होते हैं, क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है वो इसी प्रकार से आता है कि निम्न में से श्रव्य सामग्री कौन सी है, दृश्य सामग्री कौन सी है, श्रव्य दृश्य सामग्री कौन सी है, या फिर कोई एक एग्जाम्पल दे के पूछ लेंगे कि टीवी किस प्रकार की सहायक सामग्री है। तो हमें कैटेगरी वाइज इनको पता होना चाहिए कि मोस्टली कौन सी सहायक सामग्री श्रव्य सामग्री में आती है, कौन सी सहायक सामग्री दृश्य सामग्री में आती है और कौन सी सहायक सामग्री श्रव्य दृश्य सामग्री में आती है। तो पहले मैं आपके सामने ऑडियो Aids, जिनको हम केवल सुन सकते हैं, ओनली फॉर लिसनिंग, श्रव्य सामग्री को प्रस्तुत कर रही हूँ, जिसमें मुख्य रूप से हम सबसे पहला एग्जाम्पल लेते हैं रेडियो। रेडियो आप सभी जानते हैं, रेडियो एक श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री में श्रव्य सामग्री के रूप में, क्योंकि रेडियो में हम जो भी प्रोग्राम होता है उसको सुन सकते हैं, देख नहीं सकते, इसलिए इसको एक ऑडियो Aids में शामिल किया गया है। <clears throat> इसी के थोड़े से मॉडर्न रूप की बात करें तो टेप रिकॉर्डर की बात करें, टेप रिकॉर्डर में क्या होता है, टेप रिकॉर्डर में हम आवाज़ को रिकॉर्ड कर सकते हैं। मान लो हमें किसी का स्पीच सुनाना है, कोई गाना सुनाना है, है ना, कोई प्रोग्राम सुनाना है, तो हम उसको एज it is record करके फिर बच्चों को सुना सकते हैं। ग्रामोफोन, ग्रामोफोन भी एक तरह का रिकॉर्डिंग सिस्टम ही होता है और ये भी विशेषकर इसका प्रयोग गाने वगैरह सुनने में किया जाता है, तो ये भी एक ऑडियो Aids की श्रेणी में ही आता है। लिंगवाफोन, लिंगवाफोन ये एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है। लिंगवाफोन होता है भाषा सुधारक यंत्र। कई बार एग्जाम में यही क्वेश्चन देख के पूछा जाता है कि निम्न में से भाषा सुधारक यंत्र है, तो लिंगवाफोन याद रखिएगा। लिंगवाफोन भी एक ऑडियो Aids ही होता है, क्योंकि इसका भी प्रयोग बच्चे सुनकर ही कर सकते हैं, इसको सुनकर ही बच्चे अपनी लैंग्वेज को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसमें सुधार कर सकते हैं। इसके अलावा हम बात करें तो ऑडियो कैसेट प्लेयर होता है, आप सभी जानते हैं, कैसेट में हम रिकॉर्डिंग कर लेते हैं और फिर हम उसको चलाते हैं तो हम उसको सुन सकते हैं। ऑडियो की बात हो रही है, वीडियो कैसेट प्लेयर भी होता है जिसे हम वीसीडी बोलते हैं, लेकिन वो तो विजुअल हो गया, दृश्य हो गया। यहाँ ऑडियो कैसेट प्लेयर जिसमें केवल आवाज़ को रिकॉर्ड किया जाता है। और एक होता है लैंग्वेज लेबोरेटरी, भाषा प्रयोगशालाएं जो होती हैं, भाषा प्रयोगशालाओं में विभिन्न इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो, लेकिन उनमें भी रिकॉर्डिंग सिस्टम ही होता है और बच्चे उनको सुनकर ही अपनी भाषा में सुधार करते हैं, अपनी भाषा में इम्प्रूवमेंट कर पाते हैं। तो श्रव्य सामग्री की हम बात करें तो radio, tape recorder, gramophone, linguaphone, cassette player, audio cassette player और लैंग्वेज लेबोरेटरी, ये सब श्रव्य सामग्री में आते हैं, क्योंकि इसमें हमारा जो सेंसरी ऑर्गन पार्ट सबसे अधिक एक्टिव होता है वो होते हैं हमारे कान। कानों का सबसे अधिक प्रयोग होता है सुनने की प्रोसेस में। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट में बात करें तो नेक्स्ट है विजुअल Aids. विजुअल Aids के बारे में मैं आपको बताऊं तो विजुअल Aids वो सामग्री, सहायक सामग्री होती है जिसको हम केवल देख सकते हैं। जैसे अब देखने के लिए क्या क्या यूज़ होता है, जैसे देखो टीचर क्लास में पढ़ा रहा होता है तो सबसे पहले श्याम पट्टी होता है, ब्लैक बोर्ड ही होता है। ब्लैक बोर्ड पे वह महत्वपूर्ण बिंदुओं को लिखता है, शब्दों को लिखता है, है ना। तो बच्चे क्या करते हैं, उसको देखते हैं और देख के उनको अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेते हैं। तो ये ब्लैक बोर्ड भी कई तरह के होते हैं। एक ब्लैक बोर्ड हो गया, एक बुलेटिन बोर्ड हो गया, बुलेटिन बोर्ड होता है सूचना पट, जिसमें सूचनाएँ चस्पा की जाती हैं। एक होता है फ्लैनल बोर्ड। फ्लैनल बोर्ड होता है कपड़े से बना हुआ बोर्ड, जिस पे क्या होता है, स्टक किया जाता है चीज़ों को। जैसे आप कोई पेंटिंग दिखा रहे हो तो उसको उस कपड़े के बोर्ड पे पिन के द्वारा टांग दिया जाएगा, स्टक कर दिया जाएगा, है ना। जैसे आप कोई फूल पत्ती की कोई पेंटिंग दिखा रहे हो तो उसको उनके द्वारा स्टक कर दिया जाएगा। ऐसे ही आपका रोल अप बोर्ड होता है, आपने देखा होगा, जिसके ऊपर और नीचे दो डंडियाँ लगी हुई होती हैं, रोल करने वाला बोर्ड होता है, उस पर भी हम लिखते हैं तो बच्चे उसको देख के आंसर देते हैं। इसके अलावा चार्ट हो गया, चार्ट में आप देखते हैं कोई चित्र बना लिया आपने, महत्वपूर्ण पॉइंट्स लिख लिए, बिंदु लिख लिए, है ना। मैप्स, आप राजस्थान पढ़ा रहे हो तो राजस्थान के मैप के माध्यम से आप प्रस्तुतिकरण देते हो, इंडिया पढ़ा रहे हो तो भारत का, विश्व पढ़ा रहे हो तो विश्व का, मतलब भूगोल के लगभग हम जितने भी टॉपिक्स पढ़ाते हैं उनमें हम मैप्स का इस्तेमाल करते हैं। पिक्चर्स, चित्र आप दिखाते हो बच्चों को। मॉडल्स, मॉडल्स क्या होता है? मॉडल्स इंपॉर्टेंट Visual aid है। मॉडल्स होता है प्रतिरूप नमूना, एक छोटा प्रतिरूप नमूना जिसको हम मान सकते हैं। मान लो आपको हिस्टोरिकल प्लेस के बारे में बता रहे हो, जैसे मान लो आप जयपुर का हवा महल बता रहे हो, तो ये तो पॉसिबल नहीं है कि हम बच्चों को जयपुर के हवा महल में ही लेके जाएँ, तो हम क्या करेंगे, हवा महल का एक छोटा प्रतिरूप, एक लघु मिनिएचर टाइप में एक छोटा प्रतिरूप मॉडल तैयार करके बच्चों को दिखा सकते हैं, हूबहू उसकी कॉपी बना के बच्चों को हम दिखा सकते हैं। ऐसे टेक्स्ट बुक्स होती हैं, टेक्स्ट बुक्स आपने देखा होगा छोटे बच्चों की classes में चलती हैं, उनको सिखाया जाता है कि देखो ये बच्चे पढ़ रहे हैं, छोटे छोटे चित्र बने हुए होते हैं उनमें, ये बच्चे पढ़ रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं, बच्चे होमवर्क कर रहे हैं, है ना। और कोई भी अगर आपको कंटेंट समझाना हो तो चिड़िया उड़ रही है, है ना, ये इस हेडपम्प से पानी भरा जा रहा है, तो उसके क्या है चित्र उसमें ऐड किए हुए होते हैं और चित्रों के माध्यम से चित्रों को देख देख कर बच्चे सीख जाते हैं। स्लाइड, स्लाइड होती हैं, जैसे कोई भी एक कंटेंट तैयार किया जाता है तो उसमें विभिन्न स्लाइड का प्रयोग होता है। जैसे मैंने अपना ये टॉपिक तैयार किया है तो इसमें मैंने चार पांच स्लाइड्स यूज़ की हैं। एक में मैंने आपको इसके मीनिंग के बारे में बताया, एक में मैंने ऑडियो Aids बताए, एक में मैंने Visual Aids बताए हैं और एक में मैं ऑडियो Visual Aids आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। इसके बाद प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर में इंपॉर्टेंट है ओ एच पी, जिसका पूरा नाम होता है ओवर हेड प्रोजेक्टर, जिसका प्रयोग होता है अध्यापक जिस किताब से, पुस्तक से पढ़ा रहा है, जो नोट्स पढ़ा रहा है, तो वो बच्चों के सामने सामने ब्लैक बोर्ड पे प्रिंट हो जाते हैं एज it is, वो प्रोजेक्टर होता है, मतलब उनकी छाया प्रति सामने बच्चों को दिखाई देती है। तो ओ एच पी देखिए कई बार पूछा जाता है, ओ एच पी का फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, ओवर हेड प्रोजेक्टर, और ये एक Visual Aid है। और ऐसे ही एक Visual Aid में फ्लैश कार्ड्स भी होते हैं, जैसे हमारे ताश के पत्ते होते हैं उसी तरह से फ्लैश कार्ड्स होते हैं, जिसमें जानवरों के चित्र या फिर हम बोल सकते हैं फ्रूट्स या फिर फल, है ना, ऐसे डायग्राम्स बने हुए होते हैं और फिर बच्चे उनको देख देख के उनको सीखते हैं। तो Visual Aids में हमारा सेंसरी ऑर्गन जो सबसे अधिक एक्टिव होता है वो होता है हमारी आइज़, और Visual Aids को हम केवल देख सकते हैं और देख के ही हम इनके द्वारा विषय वस्तु को ग्रहण करते हैं, उसको ज़्यादा समझने की कोशिश करते हैं। इसके बाद थर्ड नंबर पे अगर हम बात करें तो ऑडियो विजुअल Aids आ जाता है। ऑडियो विजुअल Aids यानी कि अभी तक तो हमने सिंगल श्रव्य पढ़ा और फिर सिंगल दृश्य पढ़ा। अब हम इन दोनों को मतलब ऐसे भी कुछ सहायक सामग्री होती हैं जिनको हम सुन भी पाते हैं और देख भी पाते हैं। जैसे मैं अगर लेटेस्ट एग्जांपल दूँ आपको तो आपका TV, computer, mobile, multimedia. Multimedia में क्या होता है? मल्टीमीडिया मल्टी में मतलब होता है जिसमें बहुत सारे टास्क एक साथ किए जाते हैं। जैसे आप लैपटॉप पे कोई प्रोग्राम तैयार कर रहे हो तो आप पहले उसको बनाओगे, फिर उसको रिकॉर्ड करोगे, फिर उसमें एडिटिंग वगैरह करोगे और फिर उसको प्रेजेंट करोगे। मतलब कोई प्रेजेंटेशन ही तैयार कर रहे हो तो ये सब प्रोसेस आपको करनी होती है। तो ये मल्टीमीडिया होता है जिसमें एक साथ कई गतिविधियाँ हमें करनी होती हैं। इसके बाद एक होता है वर्चुअल क्लासरूम। वर्चुअल आपको समझना है, वर्चुअल होता है आभासी। जैसे एक तो होता है वास्तविक, एक होता है आभासी। आपने साइंस में पढ़ा होगा उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, आभासी प्रतिबिंब बनता है, वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। तो आभासी होता है जो वास्तविक नहीं होता लेकिन वास्तविक जैसा दिखता है। ऐसे ही वर्चुअल, वर्चुअल का मतलब आभासी होता है। वर्चुअल क्लासरूम का मतलब होता है ऐसा कक्षा कक्ष जो वास्तविकता को प्रेजेंट करता है लेकिन वास्तविक होता नहीं है। जैसे वही बात है, आप टीवी में मूवी देख रहे होते हो तो मूवी मतलब हमें लगती है कि वास्तविक रूप में हो रहा है हम जब उसको देख रहे हैं, लेकिन वो वास्तविकता पे तो नहीं होती ना, वो काल्पनिक चित्रण होता है, परंतु वो वास्तविकता से रिलेट करती है, लगता है ऐसे है जैसे वो वास्तविक है। ऐसे ही वर्चुअल क्लासरूम होता है। तो अगर हम ऑडियो विजुअल Aids की बात करते हैं तो ऑडियो विजुअल Aids में हमारा टीवी, हमारा फिल्म प्रोजेक्टर जो होता है, कंप्यूटर, वीसीडी प्लेयर, जैसे मैंने बताया था, audio player, audio cassette player अलग था, एसीडी प्लेयर अलग था, वीसीडी में विजुअल कैसेट प्लेयर, ये इसके अंतर्गत हम सुन भी पाते हैं, देख भी पाते हैं। मल्टीमीडिया की बात हो गई, वर्चुअल क्लासरूम की बात हो गई आपकी। तो ये सभी ऑडियो विजुअल Aids हैं और इनके अंदर हमारा जो सेंसरी ऑर्गन सबसे अधिक एक्टिव होता है वो हमारे कान और हमारी आँखें दोनों ही सबसे अधिक इसमें एक्टिव रहती हैं, क्योंकि कान सुनने का काम करते हैं तो आँखें देखने का काम करती हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो एक जो इम्पोर्टेंट इसमें पॉइंट है वो है कि कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री का लाभ है या नहीं है, या उद्देश्य है या नहीं है, है ना। तो हमें इसके लाभ के बारे में भी पता होना चाहिए। मैंने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पे इंक्लूड किए हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही। फर्स्ट है देखिए, it creates interest and motivation. ये देखो रुचि उत्पन्न करता है और मोटिवेशन अभिप्रेरित करता है इन स्टूडेंट्स, बच्चों में, फॉर लर्निंग प्रोसेस, ताकि वो लर्निंग कर सकें, सीख सकें। यह विद्यार्थियों में अधिगम हेतु रुचि और अभिप्रेरणा उत्पन्न करता है। ये इसका पहला एडवांटेज है। दूसरा हम बात करें, it makes the content, content का मतलब विषय वस्तु, it makes the content more interesting, बहुत ही रोचक बनाता है, एंड इफेक्टिव, और इफेक्टिव का मतलब प्रभावशाली बनाता है। जैसे एक तो आप ओरली पढ़ा दो, जाके आप अपना आप अपना कंटेंट तैयार करके लाए और क्लासरूम में जाके आप बच्चों के सामने पढ़ा दो और एक आप उसी कंटेंट को ऑडियो विजुअल Aids या किसी प्रकार की सहायक सामग्री का प्रयोग करके पढ़ाते हो तो वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है, वो ज़्यादा इफेक्टिव हो जाती है। थर्ड नंबर पे हम बात करें तो it increases, increase मतलब वृद्धि करती है, बढ़ाती है the energy level of teacher and student. Audio visual aids होते हैं, उसके माध्यम से अध्यापक भी अपनी विषय वस्तु को और अधिक एनर्जेटिक होके और अधिक अपनी क्षमता को बढ़ाते हुए प्रेजेंट कर पाता है और छात्र जो हैं वो भी उसको और अधिक अपनी क्षमता को बढ़ाते हुए ग्रहण कर पाते हैं, सीख पाते हैं। तो ये एनर्जी लेवल को भी इंक्रीज़ करता है। और एक है इम्पोर्टेंट फैक्ट इसमें, it helps to grab the students attention, कि ये जो है ग्रैब का मतलब होता है आकर्षित करना, खींचना एक तरह से। तो ये बच्चों का ध्यान केंद्रित करता है किस पे, कंटेंट पे। जो विषय वस्तु अध्यापक पढ़ा रहा है, अगर वो चाहता है कि सभी बच्चे उसको ध्यानपूर्वक सुने समझें, तो जाहिर सी बात है कि वो उसमें ऑडियो विजुअल ऐड का प्रयोग करे जिससे बच्चे अपना संपूर्ण ध्यान उस पर लगाएं और उस कंटेंट को समझें। तो इस प्रकार श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री का प्रयोग करके कोई भी अध्यापक अध्यापक अपनी पाठ्य वस्तु को, विषय वस्तु को अधिक रोचक बना सकता है, प्रभावशाली बना सकता है, बच्चों में इंटरेस्ट क्रिएट कर सकता है, उनको अभिप्रेरित कर सकता है, बच्चों का ध्यान आकर्षित कर सकता है और विषय वस्तु को बहुत ही अच्छे और प्रभावपूर्ण तरीके से एक्सप्लेन कर पाता है। तो ये सभी ऑडियो विजुअल Aids के मुख्य रूप से लाभ हो गई। तो आज हमने इस कंटेंट में मुख्य रूप से श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री के बारे में पढ़ा है। अगर आपने पढ़ा तो ये आपको बहुत आसानी से समझ में आया होगा। और देखिए इतना आसान कंटेंट है और फिर इसमें से भी क्वेश्चन गलत होता है तो वो बहुत गलत बात है, इसलिए हमें पता होना चाहिए। क्वेश्चन मुख्य रूप से दो ही तरीकों से आता है, या तो आपको कोई इंस्ट्रूमेंट दे के पूछा जाएगा कि ये किस कैटेगरी का है, तो आपको पता होना चाहिए। ऑडियो Aids में क्या क्या आते हैं, radio, tape recorder, gramophone, linguaphone. Linguaphone कई बार पूछा जा चुका है, ग्रामोफोन भी, रेडियो टेप रिकॉर्डर आपको पता ही है, और लैंग्वेज लेबोरेटरी आ जाती हैं। विजुअल Aids में आपका चार्ट हो गया, मैप हो गया, ग्लोब हो गया, और ब्लैक बोर्ड हो गया, फुल बुलेटिन बोर्ड हो गया, फ्लैनल बोर्ड हो गया, आपके फ्लैश कार्ड्स हो गए, है ना, ये सब चीज़ें आपके विजुअल Aids में आ जाती हैं। और ऑडियो विजुअल Aids की बात अगर हम करें तो ऑडियो विजुअल Aids के अंतर्गत वो चीज़ें आ जाती हैं जो हम सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं, जैसे हमारा टीवी हो गया, हमारा कंप्यूटर हो गया, हमारा एंड्रॉयड फ़ोन हो गया, मल्टीमीडिया या फिर virtual classroom. Virtual classroom मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि जो वास्तविकता दिखाता है पर वास्तविक होता नहीं है, वो वर्चुअल क्लासरूम होता है। तो इस प्रकार से या तो ये देख के पूछेंगे या फिर इसके लाभ के बारे में पूछ सकते हैं। तो लाभ में हमने पढ़ा ही है कि विषय वस्तु को रोचक बना देता है, बच्चों को अभिप्रेरित करता है, बच्चों के एनर्जी लेवल को बढ़ाता है, छात्र और अध्यापक के एनर्जी लेवल को भी बढ़ाता है, उनको मोटिवेट कर देता है और उनका ध्यान आकर्षित करता है और कंटेंट को और अधिक प्रभावपूर्ण तरीके से एक्सप्लेन कर सकता है। तो इस प्रकार श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री का आ, किसी भी विषय वस्तु को एक्सप्लेन करने में, उसकी व्याख्या करने में एक महत्वपूर्ण योग है। और श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री का प्रयोग करते हुए कोई भी अध्यापक अपनी विषय वस्तु को बहुत ही प्रभावपूर्ण तरीके से प्रस्तुत कर सकता है, उसको प्रेजेंट कर सकता है। तो क्वेश्चन चाहे कैसे भी आए, हमें पूछ, हमें ये ध्यान रखना है कि ऑडियो Aids में कौन से आते हैं, Visual Aids में कौन से आते हैं और ऑडियो Visual Aids में कौन कौन से आते हैं। तो श्रव्य सामग्री आपको पता होना चाहिए, दृश्य सामग्री, अब हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैंने इस कंटेंट को डाला है तो आपको हिंदी में भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए और अगर इंग्लिश में आता है तो आपको इंग्लिश में भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आशा करती हूँ आपको सब समझ में आया होगा, आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।